So hello friends, welcome my YouTube channel Technical Maurya ji. So friends, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं vivo Y33s device के अंदर आप अपने डायल पैड का theme कैसे चेंज करेंगे। तो सो फ्रेंड्स, जैसे आप जहां से फ़ोन लगाते हैं उसका जो theme है सिंपल आपको चेंज करना है सिर्फ अपने डायल पैड का theme. तो सो आप कैसे चेंज करेंगे उसके सेटिंग के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो सो फ्रेंड्स, जैसे आप अपना theme change करते हैं तो सूर्य पूरे एप्लीकेशन का जो है theme वो चेंज हो जाता है। तो सो हम आपको बताएंगे कि आपका जो डायल पैड का theme है आप सिंपल उसे कैसे चेंज करेंगे। तो सो फ्रेंड्स, चलिए हम आपको बताते हैं आपको अपना डायल पैड का theme कैसे चेंज करना है। तो सो फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो सो फ्रेंड्स, चलिए हम आपको बताते हैं आपका डायल पैड का theme कैसे चेंज करना है। तो सो मैं यहाँ पे डायल पैड को क्लिक कर दिया हूँ। तो सो देख रहे हैं मैं डायल पैड में यहाँ पे आ गया हूँ। डायल पैड में कुछ ऐसा इंटरफेस शो करेगा आपको। तो सो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो नंबर्स हैं यहाँ पे शो होंगे। तो सो ऐसे आपके जो नंबर्स हैं यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो सो आपको क्या करना है, ये आपके डायल पैड में यहाँ पे मिलता है ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन, आप देख रहे हैं आपको यहाँ पे मिलता है थ्री डॉट का ऑप्शन। सो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे सो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ बीच में आपको मिलता है सेटिंग का ऑप्शन। तो सो आपको सेटिंग पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है। आप जैसे सेटिंग पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा यहाँ पे। तो सो यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर में मिलता है डिस्प्ले ऑप्शन। आप देख रहे हैं यहाँ पे मिल रहा है आपको डिस्प्ले ऑप्शन। तो सो आपको क्या करना है, इस पे क्लिक कर लेना है। आप जैसे इस पे आप क्लिक करते हैं तो सो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन आते हैं। तो सो आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे में आपको मिलता है चॉइस theme, आपको यहाँ पे मिलता है चॉइस theme. तो सो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन है, आपको कौन सा जो है theme use करना है आपको इसमें से ऐड करना पड़ेगा। तो सो यहाँ पे आपको मिलता है लाइट और डार्क या सिस्टम डिफॉल्ट। तो सो फ्रेंड्स, अगर आपको light theme use करना है वाइट कलर का तो सो आपको यहाँ पे लाइट पे क्लिक कर लेना है। अगर आप डार्क मतलब ब्लैक कलर आप यूज करना चाहते हैं तो सो आपको जो है यह डार्क पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपका जो फ़ोन में है theme है वो सिंपल आपका जो है डार्क कलर मतलब ब्लैक कलर में आ जाएगा। अगर आप कोई यूज नहीं करना चाहते हैं डार्क या लाइट, जो आपके फ़ोन में theme में आपका जो है उसे आप यूज करना चाहते हैं तो सो यहाँ सिस्टम डिफ़ॉल्ट पे कर देंगे। इसके बाद जो आपका theme है, जो फ़ोन में theme use होता रहेगा वही आपके फ़ोन में डायल पैड में भी theme use होगा। तो सो फ्रेंड्स, ऐसे आप अपने फ़ोन में theme change कर सकते हैं। तो सो मैं यहाँ पे अभी आप देखें वहाँ पे जो है यहाँ सिस्टम डिफ़ॉल्ट का चल रहा था। तो सो अब मैं यहाँ पे dark theme करके आपको दिखाता हूँ। तो सो अब मैं देख रहे हैं आपको dark पे क्लिक कर दिया हूँ। मेरा फ़ोन अभी से dark में आ गया है। जो डायल पैड का सेटिंग है, जो डायल पैड है, जो नंबर है, वो सब यहाँ पे आप देख रहे हैं। जो है डायल पैड में सिंपल आपका जो है dark theme है। तो ऐसे आप अपने फ़ोन में dark theme use कर सकते हैं, ऐसे आप देख रहे हैं। और बाकी मैं आपको दिखा दूं, मेरे सेटिंग में कोई चेंजेस नहीं है। मेरा चेंजेस जो सेटिंग है वो सिंपल लाइट में है, आप देख रहे हैं यहाँ पे, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। सिंपल मेरे फ़ोन के सिर्फ डायल पैड में ही theme change हुआ है। तो सो फ्रेंड्स, ऐसे आप अपने फ़ोन में dark और light theme change कर सकते हैं। तो सो मैं यहाँ पे आपको एक बार लाइट का भी कर देता हूँ, आप देख रहे हैं लाइट पे कर दिया हूँ। तो सो अब यहाँ पे सब वाइट कलर के आ रहे हैं। तो सो लाइट कलर भी आप ऐसे यूज कर सकते हैं या आप सिस्टम डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। जो भी theme आपके फ़ोन में यूज होगा सो आपके डायल पैड में भी शो होगा वही theme. तो सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लें, शेयर कर लें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो सो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।